Hello and welcome friends, we are back with another video. और भाई आज की वीडियो में ना हम करने जा रहे हैं Off-roading हमारी नई कार के साथ। सो भाई जैसा कि आप देख सकते हैं हमने अभी ये कार ली थी और भाई अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप प्लीज़ जा कर के वीडियो देखिएगा। हम इस कार की डिलीवरी लेने गए थे और भाई क्या क्या सीन हुए थे। सो भाई हमने टोटली कस्टमाइज़ करवा ली और भाई अब हम चलते हैं भाई इसके अंदर और करते हैं कुछ Off-roading. सो भाई हम ऐसे ही अननोन कोई सी भी जगह पर जा कर के Off-roading करेंगे और हमारी कार की कैपेबिलिटी चेक करेंगे। सो भाई सबसे पहले हम ट्राई करते हैं कि हमारी कार जो है वो इसके ऊपर चढ़ पाती है या नहीं। सो भाई कैमरा थोड़ा दूर कर लेता हूँ मैं। सो भाई अभी तो जैसे कि आप देख सकते हैं आसानी से चढ़ चुकी है भाई, बिल्कुल आसानी से चढ़ गई है भाई, कोई दिक्कत नहीं आई है। सो भाई और ऊपर की तरफ चलते हैं। सो भाई देखिए क्या सीन है। सो भाई कितना ही मतलब एकदम सीधा टाइप था भाई, कैसे चढ़ गई बिल्कुल आराम से, कोई दिक्कत नहीं आई भाई। और चलो अब ऊपर की तरफ चलते हैं और आगे बढ़ते हैं। सो भाई आराम आराम से चलेंगे ताकि हमारी कार को कोई नुकसान ना हो हमारे Off-roading करने के चक्कर में। सो भाई चलते हैं भाई, कोई दिक्कत नहीं आ रही है कार में, मतलब आराम आराम से चल रही है, कोई दिक्कत नहीं है। सो भाई अब हम ऊपर की तरफ आ चुके हैं। अब हम यहीं पर देखते हैं क्या क्या हम Off-roading कर सकते हैं। सो भाई सबसे पहले हमारे लेफ्ट में देखते हैं तो हमें इधर ज़्यादा ऑब्स्टिकल मिलेंगे उधर से। सो भाई इधर चलते हैं, सबसे पहले नीचे चलेंगे फिर ऊपर चलेंगे। सो भाई एंड तक जुड़े रहिएगा और देखिएगा कि आपको ये कार कैसी लगती है और प्लीज़ कमेंट में बताइएगा इस वीडियो के एंडिंग में। और भाई मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप इस वीडियो के एंड तक बने रहें। और भाई एक और सबसे बड़ी रिक्वेस्ट, भाई प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। सो भाई बढ़ते हैं आगे की तरफ। सो भाई थोड़ी थोड़ी हमारी कार फिसल रही है भाई, और ऐसी जगह फिसलना बनता भी है। सो भाई हमारी जो पुरानी फोर्ड एक्सप्लोरर थी भाई उससे तो कहीं ज़्यादा कैपेबल है भाई, बहुत ही ज़्यादा कैपेबल है, कहीं क्या कहूँ भाई, बहुत ही ज़्यादा कैपेबल है कार। और भाई बढ़ते हैं आगे की तरफ। सो भाई आराम आराम से चलना हमारा गोल है भाई, क्योंकि अगर हम ज़्यादा तेज़ चलेंगे तो हमारी कार के इंजन वगैरह को भी दिक्कत आ सकती है। सो भाई ऊपर भाई देखिए किस तरह से चल रही है भाई, विदाउट एनी प्रॉब्लम चढ़ गई हमारी कार ऊपर। सो भाई आपने भी शॉट देखा होगा कैसा लग रहा है। सो भाई विदाउट एनी इशू हमारी कार चल चुकी है ऊपर की तरफ और भाई दौड़ रही है हमारी कार, कोई दिक्कत नहीं है। सो भाई बहुत ही ज़्यादा केपेबल है कार। और भाई अब इधर से ट्राई करते हैं थोड़ा हम रिवर्स चढ़ाने की। सो भाई अब कोशिश करेंगे कि कार बिना कोई दिक्कत के रिवर्स चल जाए।
सो भाई थोड़ा गलत साइड आ गए। सो भाई अब देखते हैं चढ़ पाती है या नहीं। सो भाई I hope चढ़ जाएगी वैसे तो। सो भाई देखिए भाई फिसलते जा रही है। वैसे मैंने एक्चुअली एक्सेलरेटर छोड़ दिया था भाई, अब मैं कंटिन्यू एक्सेलरेट करूँगा। सो भाई कितनी आसानी से चढ़ गई भाई हमारी कार ऊपर की तरफ। भाई इसको मतलब रिवर्स में भी हम Off-roading कर सकते हैं बिल्कुल आराम से। सो भाई अब नीचे की तरफ रोड है, हम चलते हैं रोड की तरफ और भाई इधर से उतरते हैं आराम से। और भाई अब रोड की किसी और साइड चलेंगे हम। सो थोड़ा आगे की तरफ निकलते हैं हम ताकि हमें और ज़्यादा ऑब्स्टिकल मिल पाए। और हाँ भाई मैं आपको एक्चुअली बताना भूल गया था लास्ट वाले वीडियो में, आप इस कार के इंजन का साउंड सुनिए। सो भाई सुनिएगा, मैं एकदम चुप हो जाता हूँ, आप ध्यान से सुनिएगा क्योंकि मैंने इसका एग्जॉस्ट चेंज करवाया था तो भाई बहुत ही ज़्यादा सही हो गया। और भाई चलते टाइम तो और भी ज़्यादा सही रहता है क्योंकि जब गियर उतरता है ना इस कार का तब बहुत ज़्यादा सही साउंड आता है। सो एक बार आप ऐसे ही सुनिए। सो भाई आपने सुना भाई कैसा लगा होगा आपको साउंड। अब आप देखिएगा जैसे मैं आगे बढ़ाता हूँ कार और फिर एकदम से थोड़ी धीरे करता हूँ स्पीड तो आप आवाज़ सुनिएगा। सो भाई अभी नहीं आई क्योंकि ज़्यादा स्पीड में नहीं थी। सो भाई अभी आपने शायद ध्यान से थोड़ा सुना हो कि टक टक जैसी मतलब मतलब बहुत ही बारीक सा साउंड आता है। सो भाई बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगता है मुझे वो। सो ये देखिए भाई, ये देखिए अभी आपको सुनने में आया होगा बैकफायर के पहले। सो भाई इधर चलते हैं ऊपर की तरफ। भाई हमें Off-roading करना है, बस कुछ भी करो भाई, क्योंकि आज तो ट्रैवर का बहुत ज़्यादा ही मन हो रहा है Off-roading करने का। सो भाई आज तो बिल्कुल गाड़ी की हालत ख़राब कर देगा। सो भाई अभी आप साउंड सुन रहे होंगे, भाई यही साउंड की मैं बात कर रहा हूँ। सो भाई अब थोड़ा रफ एंड टफ टेस्ट लेने वाले हैं हम इस कार का, क्योंकि भाई एक ऐसा ऑब्स्टिकल दिख गया है मुझे। सो भाई अब इस कार को ये जो थोड़ी सी जगह दिख रही है यहाँ पे चढ़ाने की सोच रहा हूँ मैं। भाई बहुत ज़्यादा दिक्कत आने लग गई है यहीं से। सो भाई चढ़ाते हैं हम हमारी गाड़ी को, देखते हैं चढ़ पाती है या नहीं। सो भाई चलिए। सो भाई बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है और भाई इंजन को बचाते हुए मैं आगे बढ़ना होगा। सो भाई कहीं टच ना हो जाए हमारी नई कार।
सो भाई यार बहुत ज़्यादा दिक्कत आ गई उधर चढ़ाने में तो अब भाई आगे एकदम कंजस्टेड एरिया है। सो भाई यहाँ से आराम से चढ़ गई भाई, पर अटक गई है बीच में। सो भाई आगे के टायर ने बहुत मदद कर दी इसकी मतलब फोर व्हील ड्राइव होने का बिल्कुल मज़ा ही आ गया। सो भाई ऐसी कुछ जगह पर आ चुके हैं हम। सो छोड़ो भाई, हम कोई जगह वगह देखने नहीं आए हैं, हम सिर्फ Off-roading करने आए हैं। सो भाई यहाँ से कोई नया ऑब्स्टिकल मिलता है। सो भाई अब यहाँ पर स्ट्रेट चढ़ाने की कोशिश करेंगे हम थोड़ा इधर से। सो भाई आगे खरगोश वगैरह जा रहे हैं। सो भाई अब हम ऊपर की तरफ चलते हैं। सो भाई यहाँ तक तो आ गए हैं हम, पर अब जाना है हम बिल्कुल सीधा। ओ भाई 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 भाई। थोड़ी दिक्कत आ गई थी भाई, अगर बचाता नहीं तो नीचे चली जाती कार। पर खैर एक बार और ट्राई करते हैं हम। इस बार आराम आराम से ट्राई करेंगे ऊपर जाने की। सो भाई नहीं हो पा रहा है। ओ भाई भाई हो गई, हो गया हो गया हो गया, बस थोड़ा ही रह गया है भाई। ओ भाई मैंने सिर्फ गिव अप करा था, मैं मतलब मैं साइड में जा रहा था पर एकदम से ऊपर चढ़ गई भाई ये कार। क्या ही बात की जाए। सो भाई आप इतने में ही समझ चुके होंगे भाई कितनी केपेबल है ये कार। और भाई भाई बहुत सही लगी मुझे ये कार, मतलब ऐसा लग रहा है कि अपना पैसा कहीं नहीं गया, बिल्कुल एकदम सही जगह इन्वेस्ट हुआ है। सो भाई यही था आज का वीडियो, अब मिलते हैं भाई अगले वीडियो में। बहुत ज़्यादा थक चुका है ड्राइवर अब Off-roading करते हुए भाई, एक्सेलरेटर ब्रेक वगैरह दबा दबा के बिल्कुल हालत ख़राब हो चुकी है। और भाई सब अब मिलते हैं अगले वीडियो में। और भाई आपसे रिक्वेस्ट है आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो भाई मिलते हैं अब अगले वीडियो में, टिल then bye.